इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ fraction, कितने टाइप्स के fraction होते हैं, fraction पहले होते क्या हैं और कितने टाइप्स के fraction होते हैं और एक fraction को दूसरे टाइप में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं। So first of all fraction three types के होते हैं। Fraction थ्री टाइप्स के होते हैं। एक होते हैं प्रॉपर fraction, प्रॉपर। अब प्रॉपर fraction क्या होता है? प्रॉपर fraction वो fraction होता है जिसमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होता है। Numerator is smaller than denominator. तो फॉर एग्जांपल मेरे पास ये fraction है एक, इसमें इसको बोलते हैं न्यूमरेटर, जो ऊपर है उसको बोलेंगे न्यूमरेटर और जो नीचे है उसको बोलेंगे डिनोमिनेटर। हिंदी में इसको बोलते हैं अंश और इसको बोलते हैं हर। तो इसको न्यूमरेटर और इसको डिनोमिनेटर। अगर न्यूमरेटर और अंश हर से छोटा है तो वो प्रॉपर fraction होता है। अब प्रॉपर fraction ये है। इम्प्रॉपर fraction क्या है, चलिए जानते हैं। इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर fraction, तो इसका उल्टा हो जाएगा इम्प्रॉपर fraction। अगर डिनोमिनेटर, अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा है तो यहाँ पे क्या होगा, न्यूमरेटर बड़ा हो जाएगा डिनोमिनेटर से। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा न्यूमरेटर है और अंश है वो हर से बड़ा है, तो इसको बोलेंगे इम्प्रॉपर fraction। इसको बोलेंगे समभिन्न और इसको विषम भिन्न हिंदी में। और एक आता है मिक्स्ड fraction। तो चलिए ये भी देख लेते हैं कि मिक्स्ड fraction क्या होता है। मिक्स्ड fraction और मिश्रित भिन्न क्या होता है। तो मिक्स्ड fraction और मिश्रित भिन्न क्या होता है, तो ये तो आपने जान लिया कि प्रॉपर fraction क्या होता है। जबकि न्यूमरेटर हमारा डिनोमिनेटर से छोटा होगा तो वो प्रॉपर, जब न्यूमरेटर हमारा बड़ा होगा तो वो इम्प्रॉपर। मिक्स्ड में क्या होगा, मिक्स्ड में जो fraction होगा उसमें एक होल रहेगा और एक पार्ट रहेगा, मतलब कोई एक नंबर रहेगा और एक fraction रहेगा उसके साथ। ये लीजिए, तो ये क्या है हमारा, ये मिक्स्ड fraction है। इसको पढ़ेंगे फोर टू बाय थ्री, ये मिक्स्ड fraction है। ऐसे करके कोई भी लिख सकता हूँ मैं, ये मिक्स्ड fraction है। तो ये क्या है, मिक्स्ड fraction। चलिए जानते हैं कि मिक्स्ड fraction को कैसे इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट किया जाएगा, क्योंकि जब हम लोग सॉल्व करेंगे कभी भी, अगर मुझे कोई क्वेश्चन सॉल्व करना हो तो इस fraction को लेके मैं नहीं सॉल्व कर पाऊँगा, मुझे इस fraction को इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कैसे कन्वर्ट होगा, चलो देखते हैं।
तो मिक्स्ड fraction को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए देखिए, अगर मेरे पास एक fraction है टू फोर बाई सिक्स और इसको मुझे कन्वर्ट करना है किसमें, इम्प्रॉपर में, that is विषम भिन्न में। तो कन्वर्ट करने के लिए सिंपल रूल है, देखिए डिनोमिनेटर को तो डिनोमिनेटर में रखा जाएगा, उसका कुछ नहीं करेंगे। अब ये जो डिनोमिनेटर है इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू इसको गुणा करेंगे और फिर प्लस फोर, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करके इसको प्लस कर देंगे और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर में ही रहेगा, जो हर है वो हमेशा हर में ही रहेगा। तो छः दूनी बारह, चार सोलह अपॉन सिक्स, तो ये हो गया, कन्वर्ट हो गया हमारा fraction. चलिए एक एग्जांपल और देख लेते हैं कैसे कन्वर्ट होता है। देखिए अगर मेरे पास fraction है टू नाइन अपॉन फाइव, तो इसको कन्वर्ट करने का सिंपल रूल, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर में five into two plus nine, तो ten plus nine upon five, तो नाइनटीन अपॉन फाइव हो गया कन्वर्ट। यही है हमारा आंसर। सो ये है कन्वर्ट करने का वे कि अगर मिश्रित भिन्न दिया है या मिक्स fraction दिया है तो उसको इम्प्रॉपर में कैसे कन्वर्ट करेंगे। चलिए नेक्स्ट जानते हैं कि अगर मुझे fraction इस टाइप में दिया है जो कि इम्प्रॉपर है तो उसको कैसे हम लोग मिक्स्ड में कन्वर्ट करेंगे, इसको हम लोग मिक्स्ड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, चलिए ये भी जान लेते हैं। तो कन्वर्ट करने के लिए कोई भी इम्प्रॉपर fraction को जो कि विषम भिन्न हो, जैसे कि जब विषम भिन्न क्या होता है, जब हमारा न्यूमरेटर जो बड़ा हो डिनोमिनेटर से, तो उसको अगर मुझे कन्वर्ट करना हो, इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करना हो तो कैसे करेंगे। तो इसका रूल देखिए, इसको पहले डिवाइड करेंगे हम लोग, 19 को 5 से डिवाइड करेंगे तो फाइव थ्री जब फिफ्टीन आता है और फोर बचता है। यस डन। तो इसको आप सिंपल कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखिए जो डिनोमिनेटर में है उसको डिनोमिनेटर में रखिए, जो डिनोमिनेटर में है उसको डिनोमिनेटर में हो गया, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं है। जो सबसे नीचे आया है, जो सबसे नीचे आया है वो सबसे ऊपर जाना चाहिए, मतलब जो हमारा रिमाइंडर आएगा वो कहाँ पे जाना चाहिए, वो जाना चाहिए न्यूमरेटर में, तो उसको लिख दो न्यूमरेटर में। फिर हमारे पास जो बचा है वो है क्वोशंट, तो उसको साइड में लिख देते हैं। इसको मैं फॉर्मूला बता दूँ तो Q R upon D, quotient remainder upon dividend. तो इसको बोलेंगे क्वोशंट रिमाइंडर और इसको बोलेंगे, और इसको बोलेंगे divisor. So Q R upon D ये हमारा फॉर्मूला है। जब भी कन्वर्ट करना हो, फॉर एग्जांपल चलिए दूसरा सम देख लेते हैं। अगर हमें कन्वर्ट करना हो तो कैसे करेंगे। अगर मुझे सिक्सटीन बाय सिक्स इसको कन्वर्ट करना है किसमें, मिक्स्ड fraction में, तो क्या करेंगे, पहले डिवाइड करेंगे, सिक्सटीन डिवाइड बाय सिक्स, तो सिक्सटीन टू जो ट्वेल्व होता है, हमारे पास चार बच गया है। तो चलिए देखिए जो डिनोमिनेटर में उसको डिनोमिनेटर में रखेंगे, तो रख दिया हम लोगों ने, चलो हो गया। जो सबसे ऊपर है, सॉरी जो सबसे नीचे है, जो सबसे नीचे है उसको ऊपर लाएंगे, तो इसको न्यूमरेटर में लाएंगे, टू आ गया, बचा क्या, ये बचा ना, तो यहाँ पे लिख देते हैं, बस हो गया, यही है हमारा fraction आ गया। सॉरी यहाँ पे फोर है क्योंकि ये यहाँ पे था ना, तो फोर आएगा। चलिए एक बार और बताता हूँ मैं, एक सम और लेके बताता हूँ। अगर मेरे पास एक fraction है सेवनटीन डिवाइड बाय थ्री, तो कैसे करेंगे, सेवनटीन को थ्री से डिवाइड करें, थ्री फाइव या फिफ्टीन, टू बचा। तो fraction बनाने के लिए जो सबसे नीचे बना है उसको सबसे ऊपर लेकर चले जाएंगे, तो टू आ गया। अभी डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर में लिख देंगे, जो नीचे है उसको नीचे लिखना है, जो बच गया उसको साइड में, तो ये बचा है तो उसको साइड में लिख दीजिए, हो गया हमारा fraction कन्वर्ट हो गया। तो ये है कैसे fraction को कन्वर्ट किया जाता है। अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो आप इसको शेयर करें। Thank you for watching this video.